गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, स्टार्ट करते हैं अपना new chapter, chapter number thirteen, means of transport. बच्चों, means of transport क्या होता है? पहले हम लोग क्या जाने, एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए जो चीज़ें हम ये जो यूज़ करते हैं वो means of transport होता है। Means of transport भी लैंड ट्रांसपोर्ट तीन तरह से होता है, लैंड ट्रांसपोर्ट, एयर ट्रांसपोर्ट और water transport. Means of land transport होता है, मीन्स ऑफ एयर ट्रांसपोर्ट होता है और मीन्स ऑफ वाटर ट्रांसपोर्ट होता है। जो लैंड पे चलता है तो उसे हम लैंड ट्रांसपोर्ट कहते हैं, जैसे बाइकल्स, टोंगास, बुलेट, रिक्शा, ये सब, jeep, motorcycle, cycle, scooters, jeep, ये सब क्या है, लैंड ट्रांसपोर्ट है। मीन्स ऑफ एयर ट्रांसपोर्ट कौन से होते हैं? वो ट्रांसपोर्ट जो एयर पे उड़ते हैं, जैसे एरोप्लेन, हेलीकॉप्टर, है ना, ये सब क्या हो गए आपके एयर ट्रांसपोर्ट। और मीन्स ऑफ वाटर ट्रांसपोर्ट वो ट्रांसपोर्ट जो वाटर में चलता है, जैसे कि harbour, the sail from harbour into sea, we travels, इससे शॉर्ट डिस्टेंस के लिए जाते हैं, शिप है, बोट है, ये सब क्या सी हुई एयर ट्रांसपोर्ट। तो स्टार्ट करते हैं अपना ये new chapter means of transport. Name any three names, name any three means of transport by which you have travelled. आप मुझे सबसे पहले ये बताइए, ऐसे तीन ट्रांसपोर्ट के नाम बताइए, ऐसी तीन चीज़ों के नाम बताइए जिस पे आपने ट्रेवल्ड किया हो। ठीक है, ये वन टू थ्री दिया हुआ है, इस पे आप अपनी जिस पे आपने ट्रेवल किया उसका नाम लिखिए। स्टार्ट करते हैं page number seventy two. Means of transport carry us from one place to another. We use different means of transport to go from one place to another. हम अपनी एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट, ट्रांसपोर्ट को यूज़ करते हैं। ये डिफरेंट्स होते हैं, अलग-अलग तरीके के होते हैं, अलग-अलग जगहों के लिए। दूर जाने के लिए हम दूसरा ट्रांसपोर्ट यूज़ करते हैं, पास के लिए कोई दूसरा ट्रांसपोर्ट यूज़ करते हैं। एज अ एग्जांपल, हमें दूर जाना है तो हमें फास्ट ट्रांसपोर्ट की ज़रूरत है, तो हम कौन सा यूज़ करते हैं, एयर ट्रांसपोर्ट। और वैसे हम लोग ट्रेन यूज़ करते हैं, मगर हमें बहुत जल्दी पहुंचना है तो हम एयर ट्रांसपोर्ट का यूज़ करते हैं। ऐसे ही थोड़ी पास की जगहों से हम साइकिल से चले जाते हैं, बट कहीं थोड़ी दूर होता है तो हम स्कूटी, स्कूटर, बाइसिकल, ये बाइकल्स वगैरह यूज़ करते हैं। ठीक है बच्चों, long time ago people walk long distance to foot और रोड्स, एनिमल्स। बहुत पहले क्या होता था बच्चों, पहले के ज़माने में इंसान लोगों को सब हम लोग दूर से दूर जाने के लिए क्या करते थे, पै-, पैदल जाते थे और एनिमल्स का यूज़ करते थे। जैसे हमें एक जगह से दूसरी जगह जाना होता तो मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट का यूज़ नहीं करते थे हम लोग, वो लोग क्या करते थे, पैदल ही चल पड़ते थे, जिससे क्या होता था बहुत देर लगती थी, बहुत समय बाद पहुंचते थे।
एज ए एग्जाम्पल अगर आपका स्कूल बहुत दूर है तो आप पैदल ही जा रहे हो तो आपको टू आवर्स लग गए, थ्री आवर्स लग गए, और अगर इसी की जगह आप ट्रांसपोर्ट ले लेते कोई तो आप जल्दी पहुँच जाते, ठीक है। Wheels were not known to them then, तब पहिए का आविष्कार नहीं हुआ था, व्हील्स को जानता नहीं था कोई। After the invention of wheel, wheel, wheel के आविष्कार के बाद जब हमने व्हील का इन्वेंशन कर लिया, people start using carts with wheels, carts were pulled by animals. जब हमने व्हील्स का यूज़ कर लिया, व्हील्स को जान लिया, उसका इन्वेंशन हो गया, तो पीपल ने क्या किया, उसकी गाड़ी बनानी शुरू कर दी, बैलगाड़ी बन, जानवरों का यूज़ से उसको खींचते थे, जानवर पुल करते थे, तो हम एक जगह से दूसरी जगह जो हम पैदल जाते थे उसको हम लोग ने कैसे शुरू कर दिया, कार्ट से, बुलक कार्ट्स से जाना शुरू कर दिया। तो उसमें थोड़ा कम समय लगा और हम थकान भी हो बची। तो ये तो हमारा चैप्टर था means of transport. तो स्टूडेंट्स आज आपको क्या करना है, इसका असाइनमेंट करना है, वो मैं भी आपको बताऊंगी। Now we travel on land, in water and air by using different means of transport. तो इसमें तीनों ट्रांसपोर्ट आपके बने हुए हैं, एयर ट्रांसपोर्ट भी दिया हुआ है आपका, लैंड ट्रांसपोर्ट भी दिया हुआ है और वाटर ट्रांसपोर्ट भी दिया हुआ है। तो आज आपका असाइनमेंट क्या है बच्चों, आपका असाइनमेंट है brainstorm, page number 76। It has two big wooden wheels, it is pulled by horse. तो इसे क्या कहेंगे, it has no wheel but it flies in the sky. ये क्लूज दिए हुए हैं आपको और आपको इनके means of transport देने हैं। It is a boat fitted with a motor. तो ये आपको हमने एक, एक क्लू दिए हैं और इस पे आपको अपना आंसर देना है। Page number 76, brainstorm. Read these clues and name the means of transport. It has two big wooden wheels, it is pulled by a horse. Number 2, it has no wheels but it flies in the sky. It is a boat fitted with a motor. This is your assignment. Okay students, now goodbye.